गृह मंत्री Amit Shah की इस यात्रा के बारे में चर्चा करने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान जुड़ रहे हैं। प्रोफेसर एस डी मुनि, विदेश मामलों के जानकार, साथ ही मेजर जनरल रिटायर्ड अश्विनी सिवाच साहब जो कि रक्षा विशेषज्ञ हैं, स्टूडियो में हमारे साथ है। बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। सबसे पहले सिवाच साहब, मैं आपके पास ही आऊँगा। आप किस तरह से देखते हैं गृह मंत्री का यहाँ जाना, भारत चीन सीमा पर स्थित इस गांव में रुकना, रात रुकेंगे और सीधे तौर पर यह कहना कि सुई की नोक के बराबर जमीन भी कोई नहीं ले सकता?
देखो अखिलेश, बहुत बहुत साफ सुथरा मैसेज है सबके लिए, और मुझे लगता है चीन के लिए एक बड़ा मैसेज है कि जिस प्रकार से वो अरुणाचल को एक साउथ तिब्बत बोलता है और उसको जंगनान बोल के तीन बार उसे गांव के और प्लेसेस के नेम भी चेंज किए, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार इक्कीस और अभी ग्यारह जगह के किए हैं। मगर एक बहुत ऐसा मैसेज है कि टेरिटोरियल इंटीग्रिटी और सॉवरेनिटी के साथ कोई भी समझौता नहीं कर सकता भारत के साथ। ये बदला हुआ भारत है, ये फिफ्थ जो लार्जेस्ट इकॉनमी है, फोर्थ लार्जेस्ट इसकी आर्मी है, और किबितू में जाना एक बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि किबितू याद रखो ये सबसे पहला गांव है। बहुत अच्छा बोला कि ये एल ए सी से दस किलोमीटर साउथ में है और जो ट्राई जंक्शन बनता है भारत, म्यांमार और चीन का, उससे करीब की बीस से पच्चीस किलोमीटर है। वहां पर जाके वाइब्रेंट विलेज स्टार्ट करना, ये एक बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट स्टार्ट किया जिसके अंदर छह सौ बासठ गांव पहले फेज में है, जिसमें से चार सौ पैंतालीस गांव जो हैं वो Arunachal Pradesh में।
जी
Arunachal Pradesh ये याद रखना पड़ेगा अखिलेश, हमारा माइंडसेट कुछ और था आज से बीस पच्चीस साल पहले। हमने Arunachal Pradesh को डेवलप नहीं किया, सड़कें नहीं बनाई, ये सोचा हो सकता है चीन आ जाएगा, चीन इसका इस्तेमाल करेगा, मगर अभी हम बदला हुआ भारत है, बड़े जोरों से वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर बना है, सड़कें बन रही हैं, पानी की सहूलियत हो रही है, वहां पर इलेक्ट्रिसिटी आ गया, नेट आ गया।
जी।
तो ये जो वाइब्रेंट विलेज हैं जो छह सौ बासठ, उसमें से चार सौ पैंतालीस गांव अरुणाचल के हैं और उनमें जो पलायन हो जाता था, लोग पीछे आके आगे थे, छोड़ आए थे वहां से, क्योंकि वहां एम्प्लॉयमेंट जनरेटिंग स्कीम नहीं थी, लोगों के पास हॉस्पिटल नहीं था, स्कूल नहीं था। ये एक मकसद है इन वाइब्रेंट विलेज का। और मुझे लगता है इस गवर्नमेंट का जो एक माइंडसेट है वो ये है कि अगर हमारे बॉर्डर एरिया डेवलप करेंगे तो ये हमारे आईज एंड ईयर्स हैं और यही हमारे साथ कंधे से कंधा मिला के चीनियों से लड़ेंगे।
जी बिल्कुल जी
और मुझे लगता है यही सच्चाई है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट और सिक्योरिटी एक ही सिक्के के दो पहलू हैं और ये बहुत अच्छा मैसेज भेजा गया।
बिल्कुल प्रोफेसर जी प्रोफेसर मुनि को लाना चाहूंगा इस चर्चा में। प्रोफेसर मुनि, आपने सुना सिवाच साहब को कह रहे हैं कि ये एक बहुत ही अच्छा कदम है वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम जो सरकार की ओर से शुरू किया गया, लेकिन इस बीच गृह मंत्री Amit Shah की यात्रा को लेकर चीन के विदेश मंत्रालय ने जिस तरह से ऐतराज किया है, आप उसको किस तरह से देखते हैं?
देखिए, चीन इस आदत में है कि किसी न किसी तरीके से वो अपने क्लेम्स को स्ट्रांग बनाने के लिए या जस्टिफाई करने के लिए ये कह रहा है। दूसरी तरफ चीन ने टेरिटोरियल नेशनलिज्म की बात शुरू की है। वो जहां कहीं भी, चाहे वो ताइवान हो चाहे मंगोलिया हो, जहां कहीं भी कोई दूसरा व्यक्ति जाता है वो समझता है कि सारा इलाका उन्हीं का है और इसलिए उसके ऊपर बताने की कोशिश करते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि चीन ने एक एक परंपरा और एक प्रोजेक्ट शुरू किया जिसमें खुद चीन ने सीमा के ऊपर नए नए गांव बनाने शुरू किए, इस इस नियत से कि उनका क्लेम स्ट्रांग हो जाए उसके ऊपर।
हम्म। जी।
और ये यही कारण है कि उनको ये, अब देखिए तीन बार उन्होंने नाम बदले हैं Arunachal Pradesh में, 2017 में, 2021 में, 2023 में नाम, सिर्फ ये कहने के लिए कि हमारा हमारा हक है उसके ऊपर।
हम्म।
अनफॉर्चुनेटली चीन को ये समझ में नहीं आता कि जो जैसे पीओके एरिया है उसमें वो बीआरआई बना रहा है, उसमें सॉवरेंटी नहीं वायलेट हो रही है वहां पर।
बिल्कुल। हम्म।
साउथ China सी है, उसमें south south east Asian countries की आ, सीमा वायलेट हो रही है। वियतनाम परेशान है, फिलीपींस परेशान है, एक मुल्क के साथ नहीं है। तो ये चीन की एक जनरल अंदाज है आजकल उनका काम करने का। वो समझते हैं बहुत शक्तिशाली हो गए हैं और बहुत आक्रामक तरीके से वो अपने जो भी दावे हैं उनको बढ़ाना चाहते हैं।
जी। जी। सिवाच साहब, आपको एक चीज़ और जो बात गृहमंत्री Amit Shah की इस यात्रा के दौरान आई, उन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा कि आज रात को जो हेलीकॉप्टर उन्हें लेकर आया था वो वापस भेज दिया, रात वहीं रुकेंगे। तो बिल्कुल एलएसी के ऊपर ये गांव और वहां पर गृहमंत्री का रात रुकना, ये क्या संदेश देता है?
देखो अखिलेश, एक बहुत अच्छा मैसेज है। एक होम मिनिस्टर जो किबितू में रह रहे हैं, वो गांव है जहां पर चीन आए थे सबसे पहले, उसी गांव के अंदर घुसे थे उन्नीस सौ बासठ में। आज क्या मैसेज दे रहे हैं Amit Shah, ये हमारा नंबर वन विलेज है और यहाँ पर हम इसको मॉडर्नाइज करेंगे और इसको डेवलप करेंगे और यही नहीं और भी करेंगे। और सच्चाई ये है कि वो एक बार जैसे एक सैनिक होता है इस तरीके से जाके फ्रंट में जाके एक विलेज के अंदर जो बॉर्डर एरिया पर वहाँ रह रहे हैं, मुझे लगता है इससे अच्छा कोई मैसेज नहीं हो सकता। पूरे देशवासियों का जो सीना एक बार फूल जाता है कि देखो इस प्रकार से जो भारत की होम मिनिस्टर वहाँ रह रहा है, मुझे लगता है ये गवर्नमेंट का माइंडसेट ऐसा है। ये गवर्नमेंट जो है डिफेंसिव नहीं है, ये चीन की आंखों में आंखें डाल के देखना चाहती है। वो दिखाना चाहती है कि वो जमाने गए जब चीन से भारत को कई बार बोलने के लिए दस बार सोचना पड़ता था। आज एक बदला हुआ भारत है, आज हमारे पास दो स्ट्राइक कोर हैं चीन के लिए और हम बताना चाहते हैं कि ये नहीं कि चीन भारत में आ सकता है, भारत भी चीन में जा सकता है। सेवनटीन स्ट्राइक कोर और एक दूसरी स्ट्राइक कोर जो हमने वेस्टर्न सेक्टर से नॉर्दर्न में डाली है। तो मुझे लगता है कि आज एक बदला हुआ भारत है, आज एक ऐसा भारत है जिसकी fourth largest defence force, fifth largest economy, आने वाले समय में थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी होगी।
जी।
तो मुझे लगता है चीन को भी ये समझ आ गई है कि ये ये भारत नहीं है जो पहले था, जिसको पुश ओवर कर सकते हो। दूसरा, ये जो वाइब्रेंट विलेज है, इसकी एक बड़ी खसूसियत है कि एक तो वहां पर टूरिज्म डेवलप होगा। मुझे लगता है ये गवर्नमेंट चेंज करेगी इनर लाइन परमिट भी, जिससे अपने भारतीय आपके बॉर्डर एरिया में जाएं, वहां पर डेवलपमेंट देखें, वहां पर टूरिज्म बढ़े, लोग और ज्यादा, जब तक एम्प्लॉयमेंट स्कीम नहीं आएगी फिर लोग नहीं रह पाएंगे। मुझे लगता है ये सब चेंज हो रहा है, माइंडसेट बहुत ज़्यादा चेंज हो रहा है। ये आईटीबी की सात बटालियन भी रेज कर दी गई हैं, उसका है सन ऑफ द सॉइल, वहीं से लोग भर्ती किए जाएंगे। और उससे क्या हो रहा है, एक तो आपके साथ ये कंधे से कंधा मिला के खड़े हुए हैं, दूसरे they are eyes and ear, तीसरे they are the stakeholder now.
जी।
वो भारत की जो लड़ाई के अंदर शामिल हैं, सबसे ज़्यादा पेट्रियोटिक वही हैं जो बॉर्डर एरिया में।
जी।
हमने बहुत अच्छा कार्रवाई किया है। मुझे लगता है ये एक सड़कों का जाल बिछ गया है, रेलवे लाइन टनल बन गई है, ऊपर से जो वाइब्रेंट विलेज बना रहे हैं। हम इंक्लूसिव ग्रोथ की बात कर रहे हैं, सबको साथ लेके एक देश जो डेवलप करेगा।
जी।
और मुझे लगता है ये एक बहुत साफ सुथरा मैसेज हमने चीन को भेजा है।
बिल्कुल।
देर आए दुरुस्त आए, हमने लेट स्टार्ट किया, मगर अगले 10-15 साल में हम कैचअप कर लेंगे।
बिल्कुल, दस हजार से करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया गया इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए।
अखिलेश
प्रोफेसर मुनि, जो कूटनीतिक पहलू है इस पूरे मामले का, आपको लगता है कि भारत की ओर से जो पहल की जा रही है या जो भी फैसले किए जा रहे हैं वो एक सही संदेश चीन को देते हैं, जहां तक कि कूटनीति का सवाल है?
देखिए, मैं ये मानता हूं कि भारत की कोई सरकार कोई समझौता सॉवरेनिटी पे नहीं कर सकती है और ना किया गया है। लेकिन ये बात सही है कि चीन जो है वो शक्ति की जुबान समझता है, पावर की लैंग्वेज समझता है, इसीलिए अपने आप को सशक्त बनाना भारत का उद्देश्य रहा है और उसको अभी की सरकार ने भी बहुत आगे बढ़ाया है। लेकिन अंततोगत्वा मेरे हिसाब से इसका फैसला लड़ाई से नहीं होना चाहिए और होगा भी नहीं।
बिल्कुल। जी।
इसका फैसला बातचीत और कूटनीति से होना चाहिए। और उसमें जो चीन का 2005 का एग्रीमेंट है भारत के साथ में कि वो पॉलिटिकल गाइडलाइंस उसमें लिखी हुई है, उसमें अगर आप याद करें तो एक गाइडलाइन ये है कि जो रिहेबिलिटेटेड एरियाज है उनका कंसिडरेशन रखा जाएगा, जहां पर लोग रह रहे हैं उनका कंसिडरेशन रखा जाएगा।
जी।
और यही कारण है कि चीन अपनी सीमा में ऐसे गांव बना रहा है आजकल, जबकि हमारे गांव को हम विकसित कर रहे हैं, वो अपनी सीमा में बहुत सारे ऐसे गांव बना रहा है अपने दावों को पुख्ता बनाने के लिए, ताकि अगर कभी डायलॉग हो और सेटलमेंट डिप्लोमेसी से ही होगा।
हम्म। जी।
ये चीन भी जानता है कि मिलिटरीली इसका सेटलमेंट नहीं हो सकता, और अगर नहीं हो सकता तो डिप्लोमेसी के लिए अपनी पक्ष को सबल बनाने के वास्ते वो इस तरह की कार्रवाई करता है, चाहे वो नाम बदलने हो चाहे गांव सेटल करने हो।
जी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मुनि साहब और जनरल अश्विनी सिवाच जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, विस्तार से समझाने के लिए कि आखिर गृह मंत्री Amit Shah की जो आज की यात्रा है और जिस तरह से आज रात वो भारत चीन सीमा स्थित एक गांव में बिता रहे हैं, उसका क्या संदेश है खासतौर से चीन के लिए।